हेलो स्टुएंट्स बेसिकली जो आप हम लोग टॉपिक पढ़ने वाले हैं उसका नाम है सीपी ओ और गिनाजेशन है एक चीज में आपको स्टार्टिंग उफ क्लास बता दू दुखो में भी आप बहुत सारे कोशेंस आप लोगों के माइंड में वहेंगे बहुत सारी टॉ तो इक तरीक से यहां पर स्टार्टिंग में मिक्स्चर काफी चीजों का जो काफी चीज बताएं नहीं है बट इस्टेल यूज ओर रहा है तो मुझा अप लोगों को समझाने के बैट इस्टेल आप लोगों को भी पेशेंस रखना है कुछ नब डॉट्स तो आपको डिफ थोड़ी सी हम लोग डिसकुशन करें तो जो मैंने प्रिवेस ग्लासेस में अभी थक आप लोगों को बताया है यह आईडिया लिया है कि देरा थ्री मेजर कॉंपोनेंट्स ओफ़ कम्प्यूटर फिस्ट वनिशयोर मेमरी हाँ जी सेकींड वनिशयोर C.P.U. अन्त तर्ड वनिशयोर आययोर पाट आययों मीज इंपोड आपवोड डिवाइस ठेक तो कहीं न कहीं जो मेजर इंट्रक्शन होता है कि सपोर्ज आट आपको जैसे आपको C का प्रोग्राम होचा जावा का प् देखो या, प्रोग्राम से ही क्या बनते हैं आपके, सॉफ्ट्वेर, प्रोग्राम से ही आपके क्या बनते हैं, आप्स बनते हैं, प्रोग्राम से ही आपके जो भी वेबसाइट से हो बनते हैं, हमार राइट, तो खास बात यह है कि आप जब भी जैसे माल लो कि अगर ऐसा ब है न, कहीं न गहीं, आप उसे save कराते हो, तो वो exactly save कहा होता है Memorie में save होता है, पहले चीज, अब दूसरी चीज है कि वो exactly मेरी बाध ध्यान से सुनना जब वो program save होगा, तो वो एक तरीके से static है बट second step होता है, saving के बाद आपको इसे एक तरीके से compile और run कराना होता है compile to Detect the Errors, और दूसरा हो तर रंग कराना, तो Always remember कोई भी execution होगा कोई भी execution होगा, वो कहां होगा, CPU होगा Always remember कोई भी execution होगा, वो कहां होगा, CPU होगा, कोई भी execution होगा 서CPU के आपने आप में ही three major components होते हैं एकटोस के अनदर बहुत सारे रजिस्टर होते हैं कुछ मेंने रजिस्टर से आप लोगों से डिस्कस किये थे प्री वेर्ज Castle में रजिस्टरस होते है चोटे चोटे हide hood right Ef रेजिस्टर्स apologize वे lorsque गृट द गृट तो स्टोटे सुरबिक mater primeiro हम लोग temporary basis पे data आपकी रजिस्टर्स में स्टोर करते हैं और जो सबसे important और major component है वो हो इसका ALU क्या है ALU यह रहा आपका पूरा CPU यह CPU पार्ट है CUP में आपका ALU है रजिस्टर्स है और एक और CU CPU means control unit अभी मैं control unit की बात नहीं करने वाला हूं अभी मैं बात करने वाला हूं ALU की little bit about ALU ALU बैसे second unit अब बहुत detail में हम लोग मरने वाले हैं बट अभी के लिए idea समझो अभी तग आप लोगों को क्या सिखाएगा कि ALU is mathematical logical unit means to say what are mathematical जो भी operations होंगे addition subtraction हाना आप लोगोंने basic जो डिवीजन जो operation हो अपरेशन हो अपसे कर देता है वाई ALU के अंदर ऐसा क्या है जो addition कर दे रहा है ALU के अंदर ऐसा क्या है जो subtraction कर रहा है यह बहुत सारी चीज़ें आप लोगों के mind में question mark की तरह चलनी चाहिए तो मेरा कहने का मतलब यह है कि CPU is one of the major component और like सबसे important component CPU means first you have to save your program then you need to run your program or execute your program then you need what you need a CPU in CPU there are three component register control unit and ALU is the place where your executions जो भी execution part होगा वो होगा control unit पारे पूरे system को control करके रखता है और registers you know how like registers में क्या क्या होने वाला है तो कहीं न कहीं अभी मैं topic कराने वाला हूँ जो इनी से जहां registers भी यूज हो रहोंगे जहां control unit का भी मैं नाम discuss करूँगा जहां मैं ALU का भी नाम discuss करूँगा तो अभी के लिए आपको इतना समझगा है ALU वो पार्ट है जहां calculations होती है कैसे होती है वो हम बाद में discuss करेंगे CU is the boss मैंने previous lecture में बता है कि control units पूरे आपके computer को तरीके से सारी functionality को hold करके रखती है he is the boss जो decide करती है कि exactly क्या operation perform करना है रजिस्टर मतलब एक तरीके से होता है कि जो data पूरी computer में घूम रहा उसको hold करके रखता है तो खास बात है इस CPU की organization होती है CPU की organization means what द्यान से जो ऐसा हुआ जब starting के दिखो है होता है कि आज की date में जो आपका CPU का version चल रहा है कि पहले Intel PC से आप लोग आज कल कहते हैं आई 7 आई 5 version होते हैं तो हर एक version में CPU के क्या होता है CPU को ही processor बोलते हैं हर एक CPU में आपका exactly क्या होता है कुछ ना कुछ features enhance होते हैं उस CPU के performance enhance होती है तो खास बात ही होती है जब starting में आपका computer को बनाया गया तो CPU को कुछ organization में बाटा गया तो पहली जो organization है वो है register based organization मतला जो भी operation होंगे वो registers की helps होंगे register based organization CPU का थोड़ा थोड़ होता आपका stack organization अब क्या होता अभी दिरे-दिरे समझ में आओगी वैसे तो एक subject आप थर्ड से में पढ़ते हो BTEK के data structures वहां आपको stack detail में पढ़ाया जाएगा but still थोड़ा से यहां पन नीड होगी है तीसरा होता accumulator based CPU accumulator अब आप लोग सोच रोगे sir accumulator क्या होता है we will discuss in future lectures तो अभी हम लोग जो topic पढ़ने वाले है register based organization मतला CPU को task hey if somebody ask what is CPU simple answer है कि CPU is basically to execute our program है ना बिना CPU को कोई भी program आपका execution नहीं होगा but उसके type कैसे मतला CPU दिखता कैसे CPU अंदर काम कैसे करता वो मैं आपको register based organization की help से अभी discuss करने वाला हूँ so have some patience okay है hey जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि CPU organization के three types है एक आपका general register organization दूसरा आपका stack organization third one is single accumulator organization अभी आप लोग स्टैक organization single accumulator organization के बारे हम भूल याओ अभी हम लोग discuss करने वाले general register organization किसकी organization CP organization तो अभी आप लोग कहरोगे सर इतना खतरना सा डाइगराम माना रखा आपने but have some patience सब कुछ समझ में आने वाला बहुत आराम से हम लोग करने वाले धीरी धीरी चीजों को समझेंगे एक एक aspect समझेंगे तो आपका पूरा focus जो है वो यहीं होना चाहिए ठीक है ना तो आप लोगों को definitely 110% at the end of a lecture समझ में चीजे आने वाली है बाट what is required your patience and your time okay let's start अब ध्यान से दिखो यार suppose that I want to perform एक चीज में आप लोगों को और discuss कर रहा हूं कि जो registers होते हैं register temporary basis पे भी होते हैं और special purpose register होते हैं जैसे special register में special purpose register में starting lectures में बदाए कि PC PC means program counter तो program counter का क्या काम होता है next instructions to be executed instruction register current instruction to be executed MAR memory address register MDR memory data register तो कुछ registers ऐसे होते हैं जो special purpose के लिए होते हैं कुछ register ऐसे होते हैं जो यूहीं use होते हैं जैसे माल लो मैंने और एक और जी हमेशा registers को caps में रप्रसेंट करते हैं तो मेरा target यह है देखो यार जैसे माल लो you want to आपने एक प्रोग्राम मनाना है के sum of two numbers का प्रोग्राम मनाना है तो generally आप लोग क्या लिखते थे रजिस्टर रज्यूम कर हुए है ठीक है तो जैसे c equals to a plus b है ऐसे r2 में data बढ़ा हुआ है मतला r2 एक रजिस्टर उस्टर में कुछ data store है माल लो two store है r3 एक data store है और उसको r1 में assign करना है तो always remember जो c equals to a plus b लिखा यह high level language है यह जो मैं लिखना हूँ r1 और r2 यह आपकी assembly language है एक तरीके से और always remember r1 r2 में यह लिखना हूँ but computer इसको किस form में समझेगा binary form में समझेगा किस form में समझेगा binary form में समझेगा जो आप जानते उसी में instruction है हर एक प्रोग्राम की हर एक लाइन एक तरीके से instruction है अभी आप लोगों को बहुत confusion होने वाले sir instructions क्या है है न बट instruction धीरे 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 आपके देखो याद यह subject ऐसा है कि आपको अपने दिमाग में picture बनाना ज़रूद है अच्छा cp वहां होता ओ memory यहां होती यह सारी चीज़ें माइंड में होनी चाहिए तो इतना समझेगा कि जो आप लिख रहा हो वह high-level language assembly language यह binary language मतलब होगा 01 में R2 का कुछ मतलब होगा 01 में R3 का कुछ मतलब 01 में है न वह सारी चीज़ें तो मेरे को operation perform करना computer के अंदर CPU के अंदर I want to add two numbers those two numbers are stored in two registers the name of the registers are first one is your R2 register second one is the R3 register I want to store the addition of these two registers into the third register that's name is R1 so how it happens inside the CPU तो यह आपका general register organization में उसके basis में आप लोगों को समझा रहा है ठीक है यह पूरा CPU है hey focus here और कहीं focus नहीं करना यह जो आपको diagram दिख रहा है सिर्फ आपको यहां focus करना और कहीं focus नहीं करना है hey मैं start करना हूं तो आप लोग अब ध्यान से समझेंगे hey तो target क्या है आपका target है आपका R2 और R3 का data you want to add these two numbers और you want to store where in R1 ठीक है अगर आप लोगों को ध्यान दे रहा हो तो आप लोगों की पूरे system में आपको दिखाई दे रहा है suppose that कि आपका जो CPU है वो 7 registers को support करता है मितलब आपकी जो CPU है पे 7 registers है उन 7 registers को मैंने represent किया हुआ R1, R2, R3, R4, R5, R6 जो आपको data read करना register का वो R2 data read करना है और जो data second read करना वो R3 में available है you want to read the data from R2 and R3 और आपको इन दोनों का data है वो store कहां कराना R1 मतलब इन दो registers का data आपको R1 में store कराना यह आपका target है तो exactly क्या होगा कैसे होगा अब खास बात ही कि R2 का data read करोगे क्यो read करोगे addition perform करने के लिए R3 का read करोगे data क्यो read करोगे हां जी addition perform करने के लिए तो खास बात ही है बहुत ध्यान देने की जरूवत है मक्स मैंने आपको previously भी use किया था मक्स को मैंने आप लोगों के तरीके से यह बता था कि कितने भी input हो यह आपको एक output generate करने वाला अभी के लिए मैं समझो detail में पढ़ेंगे बात में मक्स के बारे में भी तो ध्यान दो खास बात यह है कि यह मक्स है यह मक्स है ध्यान से सुनना अगर एक तरीके से दो input है एक R2 सी input आ रहा है एक R3 सी input आ यह आपका ALU में क्या perform होगा एडिशन perform होगा एमर राइट ठेक अध्यान से सुनना क्या होने वाला है तो खास बात यह है एक input जो है वो R2 जो है वो मक्स 1 के तरू हो के आएगा और जो R3 है वो मक्स 2 के तरू होने गा है अगर suppose यहां R4 भी होता तो एक और मक्स की नील होती ठीक है यह ची समझो अब कै कैसे होने वाला है मेरे पास टोटल कितने रेजिस्टर सें सेवन रेजिस्टर से एक बात बताओ suppose दैट वही मालो आपके पास four things है ध्यान से सुनने यह मैं रफली चीज़ बता रहा हूं एक दो तीन चार चार रेजिस्टर तो आपको एक बात बताओ कितने बिट्स की तो आपको तीन की जरूओत होगी 002 से काम नीच लएगा आपको एक लगाना पड़ेगा 000001 00 कि किसी आप लोगों को सीखना पड़ेगा 0000001010 इस तरीगे से नंबरिंग फी मेरा मतलब कहने का मतलब यह है कि अगर आपको आठ यह 7 है देखो यह रफली एक चीज़ आप लो आपको नहीं आ रहा हो इतना समर्य हो देख रहा है मालो आपके पाथ 4 cells होती है चार cells के लिए कितने इसकी जो addressing होगी है एक मालो you want to select one field among four places तो आपको बाइनरी में कितने डिजिट्स की नंबर होगी मातर दो से काम चल जाएगा 00001 101 मतलब ठीक है कैसे देखो है चार है त तो कितने लिख सकते है तो दो बिट से काम चल जाएगा suppose अगर आपके यहां पार 8 cells होते हो तो आपको 3 bit की जरूद परते है क्यों अगरे रिजिस्टर है 7 7 7 लिखे 7 तो 2 की फार में आता नहीं है भी 7 तो 2 की फार में आ गए नहीं हमेशा ध्याम दोस्ते जो बिगर वाला होता है यह जो नियरेस्ट रोत हम बहु कंसीडर करके चलते है मतला हमको 3 bits की जरूद पड़ेगी किसी 7 रिजिस्टर में से किसी ए डिज त्री इंपुट्स आर जनेरेटेद वाइ डि यं कंट्रोल में धा इसनिदे भी टोडे फिक्ति वह जो बी ब्रूसार गएंपुट्स एंपट्स सबॡेरेटेडटे था 2 कि ए जी जो इन्पोठेचे उन में इसकी क्या पासिभिलिट्ट्टि तर जीरो जीरो जीरोन जो अभी मैं बता रहा था, यहां फिर क्या होगा, 011, यहां फिर 100, यहां 101, यहां 110, यहां 111, देखो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, मैं 3 inputs से 8 selection कर सकता हूँ, यहां फिर है न, सेम ऐसे ही select line B, जो यहां का 3 inputs से 3 inputs क्या possibility है, यह 0000 लिख आँ, मतला 000000, 001, hopefully आप लोगो जाए, इसकी क्या गया possibility, 00000, 001, 010, 011, 100, 101, 110, और 11, ठीक है, अब ध्यान से सुना, एक बाप देखा, always remember, जो 00 होता, अभी उसको आप consider मतला हो, जो 0 क्यों consider ना करो हो, यह भी सिखाऊँगा, 001 जो representation होगा, होगा मतला this is related to 001 इस cell को अगर read करना तो input जो होगा 010 मतला R1 इससे select हो जाएगा इससे R2 इससे R3 इससे R4 इससे R5 इससे R6 और इससे आपका R7 यह आपका R1 है और यह आपका last R7 ठीक है आपको पहला जो register data data read करना हो क्या करना है R2 एक बात हो था R2 के time पे आपका input क्या होगा 011 मतला यह जो input होगा 011 तो always remember यह जो registers है यह साथ लाइन है साथ लाइन मक्स 2 से connected है साथ लाइन मक्स 1 से connected है बट 7 में से मुझे R2 चाहिए तो अगर मेरा input 010 होगा तो मेरा R2 यहां से input आएगा मक्स कितरू जो R2 का data होगा बस कितरू अल्यू में चला जाएगा बास समझ महारी है ऐसे ही अगर आपको R3 में data read करना हो तो यहां पर जो जैसे होता है कि मैं कुछ force लगा रहा हूं तो यहां पर जिस according है जिस type में यहां से input मिलेगा उसी according का input यहां से आगा अगर मालो मेरा input होता यहां पर 100 तो मैं R4 का data read करता अगर मेरा input होता 110 तो मैं R6 का data read करता सेम एस अगर मुझे R3 read करना है तो मेरा input क्या होगा यह sorry यह R1 है यह R2 यह R3 तो मेरा यहां पर R3 R1 R2 R3 यह R3 मतलब मेरा जो input होगा यहां पर होगा 011 ठीक है तो मतलब किसका data read हो जागा max के थुरू R2 का data A bus के थुरू आ गया R3 का data B bus के थुरू आ गया दोनों आगे ALU में इतनी बात समझ में आगी अब ALU का अंदर ऐसा क्या है जो मैं addition perform कर चुक हूँ वो सूचो हे देहान देहान दो मुद्दे की बात पर समझो बहुत patience रखने के आप लोगों को जरूरत है क्योंकि आप लोग बिगिनर्स हो 3 inputs से आप कितने जनरेट कर सकते पूट दी पावर 3 मतलब 8 selection कर सकते 3 inputs से आपको कितने selection कर सकते 3 पूट दी पावर 3 मतलब 8 selection कर सकते am I right suppose that आप आपके पास 16 रजिस्टर होते common sense लगा और काप 16 रजिस्टर होते तो यहां input कितने होते 4 यहां input कितने होते 4 अगर 16 अगर 32 रजिस्टर होते तो यहां पर आप कितने input lines जालती 5 अगर 64 होते तो input कितने होते 6 क्योंकि 64 में से कोई 1 select करना कितनी bits required होंग यह आपको सोचना भी करता है, multiplication भी करता है, division भी करता है, आपके सारे operation परफॉर्म करते हो, तो खास बात मुझे क्या चाहिए, मुझे addition चाहिए, तो always remember यहाँ पर जैसे select line A, select line B, ऐसे यहाँ लिखाओ OPR, OPR होता है operation bit, operation bit in starting level पर जब computer बनाएगा तो 5 bits का बनाएगा, मतलब 0 एक बाद दो, 3 lines स toot the power 3, मतलब 8, आप लोग selection generate कर सकते हो, यहाँ पर 5 है, 5 का मतलब toot the power 5, मतलब 32 operations are possible in your value, मतलब 5 bit से 32 operation हो सकती है, देखो यार, 5 bit का मतलब 0 0 0 0 0 0, यह starting इसी तरीके से 0 0 0 1, 0 0 0 1 0, इस तरीके से लिखते जाओ, लास्ट में क्या आगा, 5 1, 5 1 क्या होता, 32 होता, decimal में, है ना, जिनको अगर number system नहीं आता, कुछ दिनों बाद में number system भी बढ़ाओंगो, don't worry, ठीक है, इतनी बाद समझ मादी, तो among 32 operations, जो यहाँ bit का combination होगा, मतलब माल लो, कि अगर माल लो, तो खास बात यह है, कि 0 0 0 0 का अपना एक operation का मतलब होता, मतलब होता, एक 32 operation में, एक कोई जो combination होगा, वो एक operation का represent का रहा हूँ, हो सकता, माल लो, आप लोग यह सोच लो, को, assume करो, यह fix नहीं है, कि माल लो, जो 0 0 0 1 है, यह addition करता है, ठीक है, तो आप एक बाद दो, इस समय जो input होगा, वो क्या होगा, 0 0 0 0 1, तो कौन generate करता है, this is also generated by whom, controlling, मतलब जितने भी selection line, जो भी operation, जो भी control कर रहा है, कौन कर रहा है, यह और ELU, बास समझ में आगी, मतलब, ELU is able to perform 32 operation, I need to select one among 32, why, because I need addition operator, for the execution purpose, 32 में से मैं कोई एक select करूँगा, वही जो, वो selection depends करेगा, input पे, मतलब, इन 32 में से मेरा क्या combination होगा, वही मेरा input होगा, मैं selection कर रहूँगा, ठीक है, suppose that मेरा addition perform होगा, अब addition मेरा कहा इस्टोर होगा, R1 में स्टोर होगा, means to say, यह आपका R1 यहाँ टार्गेट इस्टोर होना है, तो कैसे इस्टोर होगा, ध्यान से देखो, यहाँ से output निकला, आउटपुट निकल के, देखो, आउटपुट जो है, वही ज़रूरी थोड़ा ना के R1 में स्टोर होगा, देखो, आउटपुट लाइन जो है, यह देखो, आउटपुट लाइन गई, आउटपुट लाइन आपके सब से connected है, सब से connected, अब फिर वही मुद्दा, कोई भह आउटपुट कर देगा, आउट लाइन को 3 में convert कर देगा, और जो decoder हो, 3 लाइन को तूटदी पावर 3 मतला 8 में convert कर देगा, दोनों को उल्टप कहा मैं, तो एक बात बताओ, मेरे को कितने output generate, मैं कितने कर सकता हूँ, 7 है, लेकिन अगर माल हो, यहाँ पर एक और उता, 8, तो मैंने अभी आप लोग को बता है कि 7 तूटती पावर में आता नहीं, इसलिए हम लोग 3 input consider किया, यहाँ भी 3 input consider किया, यहाँ भी 3 input consider किया, यहाँ भी 3 input consider किया, means to say what, एक बात बताओ, यह जो decoder होगा, इसकी भी जो possibility होगी, जो मैंने आप लिगा, इसकी भी 3 bit होगी, व मेरे को store कहा करना है, आरवन में, तो एक बात बताओ, आरवन का combination क्या होगा, 00, अभी बता रहा हूँ 00 क्या क्या होगा, 001, 001 किसका code है, आरवन का code है, मतलब, among these 7 registers, मेरा कौन यहाँ से input आएगा, 3 to power में 8 जो input आएगा, वो क्या 00, मतलब, 3 से ध्यान से सुनना, यहाँ से जो load, एक तरीके से load input है, कि आगा 001 है, तो आखोर, जो 7 यह 7 यह 8 register सावन की, इदे को पता, 3 से 7 का register का यह काम हो सकता, 8 का भी हो सकता, 9 का नहीं हो सकता, 9 के लिए किस की जरूत पड़ेगी, हाँ जी, 9 के लिए किस की जरूत पड़ेगी, 4 bit की, 10 के लिए कि जरूत पड़ होगा, कोई एक बंदा, इनेबल होगा, रिसीव करने के लिए, मतलब यहां से R2 और R3 का जो एडीशन, ALU से जनरेट हो रहा है, उनको रिसीव करने के लिए कौन इनेबल होगा, दाट इस, डेपेंड्स ऑन दा, डीकोडर, इनपुट, अगा 001 इनपुट है, तो सिर्फ औ आप लोगों को और दिखा रहा हूं, जिनसे आपको चीज़ें और क्लियर होंगी, होफिली आपको चीज़ें, मैंने बहुत डीटेल में बता है, इसलिए आप लोग यह नहीं कैसे सकते सर, इस्टेल अगर डावट है, तो एक बार लोग लेक्चर और दीखना है, ठीक, तो इंपुट मुझे रिसीव करना ता, किस्सने डिसाइड किया, सेलेक्शन लाइन ईसे, तो 3-Bit-का सिलेक्शन लाइन अगा, 3-Bit-का सिलेक्शन लाइन भी हो गया, 5-bit, 32-10- corre- drynoñ बर से किसी एक उपरशन को सेलेक्ट किया, operation बर से 5-bit किये सेलेक्ट लाइन D, जो D से कहां आउटपूट जाएगा वह से हुआ तो टोटल जो कंट्रोल वर्ट का साइज इस ओर्गिनाज़ेशन के लिए हुआ तीन और थ्री और थ्री सेक्स नाइन और फाइब 14 बिट का साइज होगे आपके कंट्रोल बिट का मतलब 14 बिट कौन जनरेट करेगा एक साथ आपका कंट्रोल इनुट तो थ्री बिट यहां अच्छा कॉमन सेंस इतना तो समझ में आ गया होगा वह कोड क्या होगा वह ऑपरेशन बिट आपकी बताएं तो यह हो गया कंट्रोल बिट अब मैं थोड़ा सा आपको एक टेबल दिखा रहा हूं से आपको थोड़ी सी चीज़ें और क्लियर होगी एक और चीज आप लोग दिखलो इन 77 लाइन के अलाबा यहां पर जो आठव तो उसकी लिए जो selection line itu dibuj उओंगी 0000 जो कि मैंने अभी आपको इगनाcha 00000 बस इतना आप लोग ध्यान अणगना अगा यह जो दो टेबल हैं इसी topics related हैं आप लोग ध्यान से सुनों आपका target क्या था R2 प्लस R3 को कहां करना था R1 में तो देखो है ना तो देखो क्या होने वाला है अगर R2 को enable करना है तो R2 के लिए जो binary code होगा देहां से देखना आप लोग देखो R2 के लिए select line input होगी होगी 011, 011 से क्या enable हो जाएगा R2 एक तरीके से table बता रखिए और अगर R3 enable करना है तो R3 किसके लिए select line B के लिए उसका क्यार क्यार क्या होगा 011 और अगर R1 decoder क्या select करेगा R1 तो मतलब पहले select line के लिए जो 3 bit का combination होगा मक्स B के लिए 2 के लिए जो select line का combination होगा और जो decoder मतलब जो की loading होगी जो result save होगा उसके लिए 3 bit का combination ही होगा उससे पहले मुझे क्या perform करना है एडिशन perform करना है जो 32 bit का जो OPR select था ना 5 bit का वो 5 bit का addition के लिए होगा यह मतलब जो 5 bit का combination होगा वो 0-0 मालो अगर कभी-कभी इनके बीच में आपको subtraction करना होता तो code क्या होता OPR का वो यह होता यह fix deck तरीके से अगर decrement करना होता तो यह code होता ट्रांसफर के लिए यह code है काफी सारे coding को रटने के जरूवत नहीं है बट इसलिए आइडिया दे रहा हो कि वो bit का combination क्या क्या possibility हो सकती है So this is all about general register general register organization based CPU CPU is basically used for what execution purpose with the help of registers with the help of control unit with the help of ELU you can perform any kind of execution into your CPU CPU execution प्रूफ होगे क्यों register भी existence ELU भी existence control word कौन generate करता है control unit तो control unit भी existence सारे मिलके काम करते है ठीक है अभी ELU की बीच में क्या हो रहा है edition subtraction सारी चाहे हम लोग आगे पढ़ने वाल है So thank you for today We will discuss the next CPU organization that will be stack organization in the next lecture Thank you